एक बार चैट में यस लिख दो जल्दी से अगर तैयार हो गए हो तुम लोग। आवाज़ ठीक आ रही है, वीडियो ठीक आ रही है? अगर बाई चांस वीडियो यूट्यूब पे आप लोग देख रहे हैं तो लाइक कर देना, बाई चांस अगर यूट्यूब पे आ गई है वीडियो तो। तो आज हम लोग डिस्कशन करेंगे कि भैया कैसे जो है अपना group-2 प्रिपेयर करना है नवंबर 2023 के लिए। मैं आपको ब्रॉड गाइडलाइंस दूंगा, आप लोग उनका यूज़ कर सकते हैं। देखिए जनरली ऐसी वीडियोस पता कब आती हैं, जब भाई साहब group-2 के एग्जाम्स आने वाले होते हैं। तो मुझे लगा कि थोड़ा प्रोएक्टिव बनते हैं और आपको आज से ही गाइड करना शुरू कर देते हैं, और ताकि आप लोग जो है अपनी अच्छे से प्रिपरेशन कर पाएँ। ठीक है, अब जरा ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, चैट में तभी जवाब दीजिएगा जब मैं पूछूं कुछ। यूट्यूब वालों तुम लाइक कर दो, नहीं तो तुम्हें पाप चढ़ेगा। अच्छा जी, सबसे पहली बात, सबसे पहली बात मैं करना चाहता हूं क्लासेस के बारे में। आप में से, मैं इसलिए इसको ऐसे एड्रेस कर रहा हूं क्योंकि शायद यूट्यूब पे भी जाए वीडियो। आप में से, अच्छा स्क्रीन विजिबल नहीं है, लीजिए। आप में से कई बच्चों ने जिन्होंने क्लास नहीं ली है, ले ली है, भाई डिसाइड कर लो क्लासेस करनी है कि नहीं करनी है, और उस वाले मुद्दे को साइड करके फिर आगे बढ़ो। क्लासेस लेनी है क्लास लो, नहीं लेनी है मत लो, सेल्फ स्टडी करो। जहां से लेनी है क्लासेस वहां से लो अगर डिसाइड कर लिया है। और उसके बाद बेटा किस पे लग जाओ, come on tell me, self अपना स्टडी पे लग जाओ बढ़िया तरीके से। ओके, तो ये पॉइंट, ये सबसे यहाँ पे मैंने क्यों बोला, मैंने इसलिए बोला बेटा अब आप स्टेट ऑफ इनडिसीजन में मत रहो। She loves me, she loves me not, she loves me, she loves me not. अरे नलायको, अब पढ़ने का समय है, अब इनडिसीजन में रहोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। Is that clear to everyone? Come on, come on, give me a yes in the chat box. और वीडियो वाले बच्चे थम्स अप भी दे सकते हैं जल्दी से। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलिए अब गाड़ी को बढ़ाते हैं आगे। तो क्लासेस का भाई साहब आप लोग डिस्कशन कर लीजिए, लेनी है नहीं करनी है, कहाँ से करनी है, जो करना है वो कर लीजिए। हाँ, एक बात मैं आप लोगों को ज़रूर बोलूँगा, अभी हमारे यूट्यूब चैनल पे नितिन सर का लाइव सेशन था, एफ एम इको का, मेरा ऑडिट का सेशन था, राइट, और एस एम का भी मैंने एक बेसिक वो दिया था कि भाई कैसे पढ़ना है। तो बहुत सारे कुछ कमेंट्स आए थे, मैंने कई कमेंट्स तो डिलीट करने की कोशिश करी है, दूसरी दूसरी फैकल्टीज़ के लिए कमेंट्स आ रहे थे। मेरी बातों को बहुत ध्यान सुन लीजिएगा। आप कहीं पे भी अगर क्लास लेने जा रहे हैं, इन फैक्टर्स को जल्दी से बता देता हूं, उनको ध्यान में रखिएगा। एक, आपको डाउट सपोर्ट ज़रूर मिलना चाहिए अपने टीचर्स के साथ। दूसरा, आपके मॉक टेस्ट ज़रूर कंडक्ट होने चाहिए, ज़रूर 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 कंडक्ट होने चाहिए। अगर मॉक टेस्ट कंडक्ट नहीं हो रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपकी तैयारी नहीं हो रही है, फिर आप हवा हवा में घूम रहे हो, फिर आप चांस ले रहे हो कि पास हो गए तो हो गए, नहीं हुए तो नहीं हुए। दोनों का कहने का अर्थात यह है कि भैया टीचर जो है आपके साथ टच में रहे बस किसी भी तरीके से, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। कम ऑन कम ऑन, ऐसा ना हो कि भाई क्लासेस देने के बाद चलो भाई जय माता दी। और एक बात देखिए, मैं, मैं किसी व्यक्ति विशेष पर टिप्पणी नहीं कर रहा, बट कोशिश कीजिए रिलायबल टीचर्स के पास जाइए, जो टीचर्स आपको विश्वास है कि बीच में नहीं जाएंगे इधर उधर। क्योंकि पिछली बार कई बच्चों के साथ ऐसे हुआ, उन्होंने कहीं ज्वाइन किया एक्स टीचर की वजह से, वो एक्स टीचर उठ के जेड ऑर्गेनाइजेशन में चला गया। बच्चे सोच रहे हैं हाय हम आए तो किसी और के लिए थे और हमें पढ़ा किसी और ने दिया, तू पसंद है किसी और की, तुझे चाहता कोई और है, ऐसा ना हो जाए बेटा तुम्हारे साथ, राइट। तो कुछ बातें कोचिंग ज्वाइन करने से पहले ज़रूर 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 ध्यान रख लीजिएगा, राइट। आपने, अगर मैं आपको एक ही थंब रूल बताऊं क्लासेस ज्वाइन करने का, तो आप देखें क्या आपको वैल्यू फॉर मनी मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, जहां पे आप एक भी रुपया खर्च कर रहे हैं वहां पे आपको वैल्यू फॉर मनी मिल रही है या नहीं मिल रही है। मैं कोचिंग वाले मुद्दे पे और ज़्यादा नहीं जाऊंगा। Doubt support, mock test must have है, टीचर के साथ आपका कॉन्टैक्ट बना रहना चाहिए, राइट। और आपको वैल्यू फॉर मनी मिलनी चाहिए, रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Is that clear? बोलिए। चलिए, ये क्लासेस की बात हो गई। अब एक बात मैं आपको याद दिलाता हूँ, आप में से कई बच्चों ने फर्स्ट ग्रुप के पेपर दे दिए होंगे। कौन कौन है जो फर्स्ट ग्रुप का पेपर दे चुका है, जरा बताओ मुझे। फर्स्ट ग्रुप पेपर दे के आए हैं अभी? Come on come on come on come on, जल्दी बताओ बेटा, जल्दी बताओ मुझे। थम्स अप कर दो, बहुत बढ़िया, चैट में लिख दो। हाँ, अब मेरी बात सुनो बेटा, क्या हुआ था फर्स्ट ग्रुप में याद है? आखिरी मोमेंट तक ऐसे लग रहा था हाय एक दिन और मिल जाए, पांच मिनट और मिल जाए, एक मिनट और मिल जाए। अब तुम्हें सोचो कितना समय मिला है नवंबर 2023 के लिए। एक बार सोच के देखो, आधा मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, यानी साढ़े पांच महीने तुम्हारे पास हैं, साढ़े पांच महीने। और अब भी अगर आपने, अब भी अगर आपने लास्ट में जाके ये बोला अगर एक दिन और मिल जाता ना तेरा भाई दिखा देता, तो मेरा भाई लल्लू है फिर। तो अब तैयारी तभी बोल रहा हूं, आज से शुरू कर दो। आपने यही सीखा है ना भाई साहब, फर्स्ट ग्रुप देखे कि कितना समय मिल जाए वो हमेशा कम रहता है। टाइम जो है एकदम गोली की तरह भागता है भाई साहब, सीए एग्जाम से गोली की तरह। कब मई से नवंबर आ जाता है और कब नवंबर से मई पता ही नहीं चलता। तो इसलिए आपने एक बात जो ध्यान रखनी है वो ये, प्लीज फोकस कीजिएगा जो मैं बोल रहा हूं। आपको अब एफिशिएंट और इफेक्टिव स्टडी करनी है। एफिशिएंट मतलब टाइम बाउंड होके, इफेक्टिव मतलब क्वालिटी। ऐसा ना हो कि भाई साहब आप लोग ऑडिट के बैच शुरू कर रहे हो, अरे आराम से कर लेंगे, पंद्रह अक्टूबर तक जाके देखेंगे क्या होगा, राइट। एफएम शुरू कर रहे हो, बस नवंबर से, नवंबर में पेपर से जस्ट पहले खत्म करेंगे वो तो नहीं भाई। आपने एफिशिएंटली पढ़ाई करनी है, इफेक्टिवली पढ़ाई करनी है। और एफिशिएंट का मतलब ये नहीं है अच्छा चलो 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 सर की वीडियो लगाएं ऑडिट की टू एक्स पे देखते हैं और पीछे म्यूजिक भी चला देंगे, हनी सिंह का रैप लगेगा, यो मैन। नहीं भाई, एफिशिएंट और इफेक्टिव। एफिशिएंट मतलब आप टाइम बाउंड मैनर में पढ़ेंगे, इफेक्टिव मतलब आप साथ साथ जो भी आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, जो भी आपको इंपॉर्टेंट चीजें मार्क करनी है, हाईलाइट करनी है, जो भी आपको फर्स्ट रीडिंग में, फर्स्ट टाइम स्टडी में करना होता है वो प्लीज कर लीजिएगा। Okay, and you should have a target in your mind कि आपके पास मिनिमम सिक्सटी डेज बचे रहे रिवीजन के लिए, मिनिमम सिक्सटी डेज। और याद रखना बच्चों, अकाउंट्स की सबसे खास बात पता है मुझे क्या लगती है? Provision for doubtful debts. तो अपनी इमरजेंसी के लिए प्रोविजन बना के चले, उनका बर्थडे, उनके डॉगी का बर्थडे, उनके पड़ोसी का बर्थडे, माता का जगराता, तुम्हारी क्रश की सगाई। क्यों बेटा चिंता, शुक्र मनाओ सगाई बोला, गोद भराई नहीं बोला बेटा क्रश की।
सगाई के बाद फिर भी चांस है। तो याद रखें इस बात को कि आपने बेटा प्रोविजन फॉर इमरजेंसीज इनकॉर्पोरेट करके चलना है। साठ दिन बचाने हैं और उसमें भी दस पंद्रह दिन का प्रोविजन फॉर इमरजेंसी इनकॉर्पोरेट करके चलें, नहीं तो बाद में गड़बड़ हो जाती है। फिर कहते और सर बड़ा ही एकदम ना अचानक से ही दस दिन गायब हो गए। जैसे अभी आप बीकॉम वालों से मिलोगे ना, सर बीकॉम की वजह से ना मेरा पूरा स्केड्यूल बिगड़ गया। पहले पता नहीं थी अगर बीकॉम के पेपर आएंगे, मुझे बताओ, पता था ना, एकदम अचानक से थोड़ा ना आ गया, ऐसे चल रहे थे कल से बीकॉम के पेपर है भाई, you knew it. And accounts ने हमें कुछ सिखाया हो ना सिखाया हो बेटा, हमें प्रोविजन बनाना तो सिखाया ही है। तो आपने इफेक्टिव और एफिशिएंट स्टडी करनी है, एक बात। एफिशिएंट मतलब टाइम बाउंड, इफेक्टिव मतलब बहुत अच्छे से एक ही बार में पढ़ना है। ऐसा ना हो कि भाई साहब जब दोबारा वो खोलो, हैं ये क्या था, ऐसा कुछ था भी सही सिलेबस में, नहीं, ऐसा नहीं करना है, राइट। और साथ में बच्चों आपको एक टारगेट होना चाहिए कि मिनिमम साठ दिन जो है आप लोग बचा के चलें। Is that clear? Come on, yes और नो? पहले मेरे पास कुछ मुद्दे हैं, मैं उन पे बात कर लेता हूं, फिर जो है आपके बात, आपसे भी जो है वो आ, आपको ही मौका देंगे बात करने का। अच्छा जी, अब मेरी बात सुनिए जरा प्लीज, अब मेरी बात सुनिए। अति दुखी आत्मा, डाउट नंबर वन, सर मैं ना सिर्फ ना ग्रुप टू के एग्जाम दे रहा हूँ, सर मैं ना कितने सब्जेक्ट पढ़ूँ सर एक दिन में? देखो पहले ना एक मेरी बात समझ लो, मैं मैं अभी जब एग्जाम चल रहे थे तो हर टीचर आता था, कैसे पढ़ें डेढ़ दिन के अंदर, कैसे बन जाएं हीरो डेढ़ दिन के अंदर। और मैंने ये भी देखा कि कई टीचर्स टाइम बताते थे, साढ़े छः बजे से साढ़े सात बजे तक ये पढ़ लेना। अब देखो मेरा किसी से कोई दुश्मनी नहीं भाई, बट मुझे एक बात बताओ, इज इट पॉसिबल कि हम सब एक ही तरीके से एक ही टाइम पे एक ही चीज़ पढ़ें? भाई नहीं पॉसिबल है। आपका पैटर्न आपका पैटर्न है, आपका टाइम टेबल आपका टाइम टेबल है। ये बात जब तक आपको समझ नहीं आएगी तब तक आप दुखी रहोगे। सर वो रैंक होल्डर भैया ने बोला था, सर उस वाले भैया ने बोला था, उन वाली दीदी ने बोला था। बेटा सबके हालात बिल्कुल अलग हैं, सबके हालात बिल्कुल अलग हैं। क्या बोलती पब्लिक? तो आपको जो मैं बोल रहा हूं उसे ध्यान सुनिए। मैं आपको ब्रॉड गाइडलाइंस देने वाला हूं कि आपने क्या करना है। मैं आपको पिन पॉइंट करके नहीं बताऊंगा बेटा सुबह ना साढ़े छह बजे उठा करो, अगर छह इकतीस पे उठना तो पाप चढ़ेगा, ऐसे थोड़ा ना बोलूंगा भाई। मैं मैं आपको एक प्लान बना के दूंगा, एक ब्रॉड गाइडलाइन, और अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो मजा आएगा। डन। आइए, तो ब्रॉड गाइडलाइन क्या है, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिए। अगर आप सब्जेक्ट्स में कंफ्यूज हैं, आप सिर्फ एक ही ग्रुप दे रहे हैं, सेकंड ग्रुप, तो मैं आपको बोलूंगा कि आप टू सब्जेक्ट्स पर डे पढ़ें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। टू सब्जेक्ट्स पर डे आपको निकालने चाहिए, राइट। और जब दो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियसली दोनों की क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। ओके, कई बच्चे क्या करते हैं, गलती जो मुझे लगता है, चार सब्जेक्ट उठा लीजिए दिन में। बेटा एक ना स्विच कॉस्ट भी होती है, ये स्विच स्विचिंग कॉस्ट क्या होती है, आपने दो घंटे ऑडिट पढ़ा, फिर आप उसके बाद दो घंटे एफ एम एस, आप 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 भाई कोई कोई चिट्टी नहीं हो, चिट्टी समझते हो चिट्टी, वो कोई रॉबर्ट नहीं हो भाई आप कि यहां से स्विच का ऑडिट खत्म, एफ एम शुरू भाई, एफ एम शुरू। भाई ऑडिट को प्रोसेस भी करना है, एफ एम की भूमिका भी बनानी है। अगर मैं आपको आपकी भाषा में बोलूं तो माहौल बनाना ना बेटा, माहौल, पहले माहौल बनता है तभी तो पढ़ाई होती है।
इससे बढ़िया ये होगा कि आप चार सब्जेक्ट एक दिन में ना उठाएं, आप लोगों को क्लासेस भी करनी है तो आप दो सब्जेक्ट उठाएं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, राइट। और दो सब्जेक्ट आप लोग कैसे उठाएं, मान लीजिए आप दिन में दस घंटे के आसपास पढ़ रहे हो, बीच में रुक के एक बात बोल रहा हूं, बीच में रुक के एक बात बोल रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से। अगर अभी आप लोग अपने आप को ढीला छोड़ देंगे तो भाई साहब रायता बहुत ज़्यादा फैलेगा। सर इससे आपको मतलब क्या है? मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे प्यारे, मेरे लाल, मेरे हरे, मेरे पीले, नीले, मेरे दोस्त, अभी आप ना जोश से आए हो, अभी आप वो हो जो डेढ़ डेढ़ दिन के अंदर पूरा पूरा सिलेबस खा रहा था। और मैं आपको एश्योरेंस दे सकता हूं, हर बच्चा जो भी पेपर दे के आया है वो भाई साहब कम से कम दस दस बारह बारह घंटे पढ़ रहा था डेली बेसिस पे। उस रिदम को बना के रखें, हल्का सा प्रेशर माइंड में बना के रखें। देखिए ये आपके लिए पॉजिटिव प्रेशर होगा, इसकी वजह से आप लोग परफॉर्म करते रहेंगे। तो अब ऐसा ना हो अब तो नवंबर में पेपर है तेरा, भाई दिन में दो घंटे पढ़ तो लिया, बहुत नहीं हो गया दो घंटे, नहीं बहुत नहीं हो गया दो घंटे, मैं कोनी मार के गिरा दूंगा अगर किसी ने बोला दो घंटे बहुत हो गया। दुष्ट भाई साहब अपना आउटपुट अच्छा बनाए रखें, दस घंटे के आसपास का आउटपुट निकालें, निकल सकता है तुम्हारा दस घंटे का आउटपुट। कुछ नहीं है तुम्हारे पास करने को, चौधरी मत बनो, कुछ नहीं है। वेलिया मारने से अच्छा है भाई साहब आप लोग बैठ के दस घंटे आठ दस घंटे का क्वालिटी आउटपुट निकाल लें। और भाई सुनो, एक तो ये आजकल ना बहुत ज़्यादा ना ये सेल्फ केयर वाले चोचले भी बहुत हो गए, नहीं नहीं अपना ध्यान रखें, आठ घंटे कौन पढ़ता है, तुम्हें पता नहीं है भाई पढ़ लेना, मैं बता रहा हूँ तुम्हें। सेल्फ केयर अपनी जगह है और ये भी एक तरह की सेल्फ केयर है अपनी पढ़ाई करना, ये आपके करियर की केयर है, नहीं तो बाद में सेल्फ केयर करने में दिक्कत हो जाएगी। ओके, तो आप दो घंटों को उसमें मान लीजिए पाँच घंटे पढ़ रहे हैं, दो सब्जेक्ट को पाँच पाँच घंटे में बांट दीजिए। अब आप ये देखो सब्जेक्ट कंप्लीट कब तक करें। अब भाई ये क्वेश्चन बच्चे बहुत पूछते हैं, मैं बोलूंगा एक ब्रॉड गाइडलाइन लो ना। आप तो ऐसे पूछते हो सर ये बता दो कि छह अगस्त रात को आठ बज के पच्चीस मिनट में सब्जेक्ट कंप्लीट कर दूं अपना। हाँ बेटा, आठ बज के पच्चीस मिनट इकतीस सेकंड और दस माइक्रो सेकंड पे कंप्लीट कर दियो। आप इसको सिंपल क्यों नहीं समझते हो? मान लो आपने ऑडिट की क्लासेस ली हैं, अब ऑडिट की क्लासेस मैं आपको बता रहा हूँ तीस, एक सौ तीस घंटे की है, तो एक सौ तीस घंटे डिवाइड बाय फाइव, छब्बीस दिन में आपका ऑडिट कंप्लीट हो जाना चाहिए इस प्रकार से। सर उसमें तो टाइम भी लगता है ना, तो नलायक हो तुम भी तो वन पॉइंट फाइव पे देखोगे, पता नहीं है क्या तुम्हारा तो इस वीडियो को मन कर रहा होगा, स्पीड वाला बटन ढूंढ रहे होंगे आधे बच्चे, कैसे बढ़ाएं इसकी स्पीड, है ना, यूट्यूब वालों ने तो बढ़ा ली होगी। तो मेरी बात को सुने, समझें और प्रोसेस करें कि भाई किसी टीचर के पास ऐसे मत जाओ, सर बताओ ना कौन से दिन कौन से घंटे में कौन से सेकंड में कोर्स कंप्लीट करूं। सिंपल कैलकुलेशन है आपके पास, आपको एक इंडेक्स मिल गया होगा, एक रफ आइडिया मिल गया, अच्छा ऑडिट का कोर्स इतने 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 आवर्स का है, आप उसको करो ना डिवाइड मल्टीप्लाई, छब्बीस दिन निकल रहे हैं, आप पांच दिन और निकाल लो भाई साहब अपने पास। हेलो हेलो, अच्छा एक बात मैं आपको और बता दूं कि ऑडिट की लाइव क्लासेस मैं शुरू कर रहा हूं। कुछ बच्चे कह रहे थे लाइव पढ़ाओ लाइव पढ़ाओ, तो हम ऑडिट का chapter one, chapter two, chapter three, chapter five और एक आध चैप्टर उठा के लाइव भी कर लेंगे। तो आपके पास जो प्री रिकॉर्डेड वीडियोज हैं वो तो है ही, और लाइव में भी आके अगर आप देखना चाहते हो, अगर अपना रिदम बनाना चाहते हो, रूटीन बनाना चाहते हो, तो वो भी बन जाएगा। Thank you बोलो सब बच्चे जरा।
क्या क्या करवाते हो मुझसे, पूरी रिकॉर्डेड क्लासेस देने के बाद भी, और वो व्यू में काउंट नहीं होगा, don't worry at all, enjoy. Okay okay, चलो आ जाओ जरा वापस यहाँ पे। हाँ जी, तो हमारी कहाँ तक बात पहुंच गई है कि भाई साहब हमने जो है दो सब्जेक्ट पकड़ने, और आप ये देखो ना, अब आप ये देखो बच्चों, प्लीज इस बात को फील करना, मेरे साथ जरा जुड़ना। यही आप ऑडिट को अगर दिन में दो घंटे पढ़ोगे फिर क्या होगा, 130 डिवाइड बाय दो, मैं रफ आइडियाज दे रहा हूं, पैंसठ दिन लग गए, 65 डेज। अरे माहौल ही खराब हो जाता है 65 डेज में तो। लास्ट में जाके ऐसा लगता है क्या है यार, ये समाप्त ही नहीं हो रहा, खत्म ही नहीं हो रहा, क्या पनौती है ये। लेकिन 26 दिन में आप कवर कर जाओगे। क्या बोलती पब्लिक, कम ऑन। तो इस तरीके से बच्चों, और मैं फिर बोल रहा हूं भाई, मैं तुम्हारे ऊपर कुछ थोपना नहीं चाहता, I am just trying to guide you कि आप क्या कर सकते हो। याद रखना, the game is all about probability, options, pin point accuracy से ना मैं गाइड कर पाऊंगा ना आप फॉलो कर पाओगे। हाँ जी, क्लैरिटी है, क्लैरिटी है, कम ऑन। आइए जी आगे बढ़ते हैं और कुछ देखने की बातें करते हैं। तो I hope ये बिल्कुल क्लियर हो गया भाई कितने स्पीड पढ़ने हैं। अब मैंने जो आपको कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं, मैंने आपको पहले एक बात बताई भैया, स्पीड मेंटेन रखना, स्पीड मेंटेन रखना, स्पीड मेंटेन रखना, किसी भी हाल में स्पीड मेंटेन नहीं रखोगे आप लोग फंस जाओगे, रोओगे आगे चल के। डे वन से अपनी स्पीड और क्वालिटी मेंटेन रखें। और मैं आपको एक सिंपल तरीका बताता हूँ, हमेशा ऐसे सोचो बस कल पेपर है, बस ये टॉपिक पढ़ने के बाद पेपर है। हमेशा ऐसे सोच के लो, माइंड सेट डेवलप कर लो फाइनल अपना, आप देखना अपने आप ही स्पीड निकलेगी, अपने आप ही क्वालिटी निकलेगी। कम ऑन, कम ऑन। अच्छा, अति दुखी आत्मा, doubt number one, sir sir हम ना ऑडिट पढ़ रहे हैं, हम ना सर, लेकिन एक टेंशन में है कि अगर हमने अभी ऑडिट पढ़ लिया तो हमें बाद में याद ही नहीं आएगा कुछ हमने क्या पढ़ा था। बेटा कैसी बातें कर रहे हो तुम, तुम ऐसी बातें बोल कैसे सकते हो? क्लास ट्वेल्थ किस किसने पास करी है, रेज योर हैंड्स। नहीं बेटा इसलिए पूछ रहा हूं कहीं कोई स्कीम से आया हो। हरियाणा में स्कीम चलती है, आठवीं नौवीं फेल दसवीं करें, ग्यारहवीं फेल सीधे बारहवीं करें, ऐसी कोई आया हो भाई दसवीं बारहवीं फेल सीए करे, कोई स्कीम से तो नहीं है ना बेटा, बारहवीं करके आए हो। याद था ना तुम्हें बिजनेस स्टडीज याद आ गई थी ना लास्ट में कि नहीं आई थी? इको लास्ट में याद आ गई थी कि नहीं आई थी? ऐसे ही ये भी आ जाएगी, अपने ऊपर तो विश्वास रखो। हेलो, ठीक है, मेरी बात को सुनो। आप जो भी सब्जेक्ट हमारे पास पढ़ रहे हैं, ऑडिट है, एफएम है, इको है, कहीं भी पढ़ रहे हैं, आजकल हर टीचर Revision Videos देता है बेटा भर भर के आपको। तो आप क्या करें, आप अभी अपना कोर्स कंप्लीट करें। इसका मतलब ये नहीं क्वालिटी पे सेक्रीफाइस कहीं भी नहीं, अच्छे तरीके से पढ़ाई करें, सारी वीडियोस देखें, आ, सारी वीडियोस देखें, जो आपको चीज़ें बताई गई हैं क्लास में उसे फॉलो करें, क्वेश्चन बैंक दिया गया उसे फॉलो करें, सब कुछ अच्छे से फॉलो करें फर्स्ट टाइम पे। और जहाँ पे आपको खुद नोटिंग करने का मन कर रहा है, अंडरलाइन करने का मन कर रहा है, सब कुछ अच्छे से करते रहिए। आवाज़ ठीक आ रही है मेरी? सब बता दीजिए एक बार जल्दी से।
ठीक है, बहुत बढ़िया, ओके। तो प्लीज़ इस पे आपने ध्यान रखना है कि स्पीड मेंटेन रखनी है, स्पीड के साथ साथ आपने क्वालिटी भी जो है वो मेंटेन रखनी है। और इस बात की चिंता बिल्कुल नहीं करनी है कि भाई हमें बाद में याद नहीं आएगा, बाद में बिल्कुल याद आ जाएगा, प्लीज़ टेंशन ना लें। और जो बच्चे चैट में बोल रहे हैं आर्टिकलशिप वालों को गाइड करो, करूंगा बेटा करूंगा, रुक तो ठंड तो पालो, एक एक करके कर लूंगा सेशन, पक्का करूंगा, विश्वास रखो। हाँ जी, तो प्लीज़ आपने इस बात पे बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि स्पीड मेंटेन रहे और आपने क्वालिटी पे सेक्रीफाइस जो है वो नहीं करना है। Is that clear? अब एक और अति दुखी आत्मा डाउट आती है, सर सर पेपर दिया सर, तब से सर रिजल्ट के बारे में सोच रहा हूं, क्या करूं मैं, मैं पढ़ने बैठता हूं आंखों के आगे रिजल्ट आ जाता है। तो बेटा रिजल्ट को आप बोलो you can't see मी, ठीक है, रिजल्ट को छोड़ दो, रिजल्ट की टेंशन छोड़ दो मेरे भाई, वो हो गया। रिजल्ट इज लाइक ब्रेकअप बेटा, ब्रेकअप वो हो गया, वो गई। फ्यूचर के बारे में सोचो। जिस दिन रिजल्ट डिक्लेयर होगा, मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना चाहिए कायदे से, कर नहीं पाओगे लेकिन कोशिश करना उसके जितने पास पहुंच पाओ। जिस दिन रिजल्ट आए, अच्छा रिजल्ट आए, हैप्पी बर्थडे वाली कैप लगाना, वो पीपनी लगाना, पू करके बजाना, फिर पढ़ने बैठ जाना बेटा। बुरा रिजल्ट आए, आंसू बहा लेना, रो लेना, आधा घंटा एक घंटा रो के तुरंत उसे क्लोजर करना, closure. I have experience this in my life कि अगर आपके आपके दिल में कोई दुख है, आपके दिमाग में कोई दुख है, उसे क्लोज करो। जब तक आप क्लोज नहीं करोगे आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। और इस पीरियड में, ये जो पीरियड ऑफ अनसर्टेनिटी है, she loves me she loves me not वाला बेटा, मेरी बात को ध्यान से सुने। इस पीरियड में आपने क्या करना है, अपने आप को जितना समझा सकते हो समझाओ कि भैया जो रिजल्ट होगा वो होगा, लेकिन इसकी वजह से मैं अपने ग्रुप टू खराब नहीं करूंगा। Is that clear? Is that clear? जब भी रिजल्ट का थॉट आए, मेरी आवाज यहां पे सुन लिया करो, ग्रुप टू खराब नहीं करना है रिजल्ट की वजह से, ग्रुप टू खराब नहीं करना है रिजल्ट की वजह से, repeat after me, group two खराब नहीं करना है रिजल्ट की वजह से। ओके, बोल दीजिए, ग्रेट। तो ये बात आपने अपने दिमाग में रखनी है, ठीक है। और इसी के साथ साथ एक एक बात और बोल दूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, खुश रह के पढ़ा करो यार। मैं देखता हूं बच्चे इतना ज़्यादा टेंशन में ना आज की डेट में, हाय ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बम फूट जाएगा। एक तो लिंक्डइन खोल ले तो लिंक्डइन पे सबकी ऐसी बड़ी बड़ी बढ़ाइयाँ चढ़ाइयाँ लिखी होती है, कॉम्प्लेक्स में आ जाता है, हमने जीवन में कुछ किया ही नहीं है, ये देखना कहाँ कहाँ पहुंच गई दुनिया में। मैं आपको बता रहा हूँ आज ज़्यादा पोस्ट फेक होते हैं वो बातों को। मैं तुम्हें, मैं एक मिनट रुको, मैं तुम्हें ना आज दिखाता हूँ बेटा, मैं तुम्हें आज दिखाता हूँ कि लिंक्डइन के पोस्ट कैसे जो है फेक होते हैं। ये देखो, ये देखो, अभी दिखा रहा हूँ, वेट करो ज़रा, मुझे एक मिनट समय दे रहा तुम। ये देखो, मैं अभी तुम्हें पढ़ के दिखाता हूँ। ये देखो लिंक्डइन की रियलिटी मैं तुम्हें अभी दिखा रहा हूँ, एक मिनट दे दो बस बेटा मुझे, एक मिनट दे दो। ये देखो, ए ये देखो, ए ये देखो सामने स्क्रीन पे आ रहा है, देखो क्या लिखा है सामने स्क्रीन पे, जरा पढ़ना। I am honored and thrilled to announce that I have been selected among the top 5 applicants who participated in professional and most respected exam which evaluates the skills and ability to operate a fuel-based vehicle. I cannot wait to see that what next chapter holds and cannot express my appreciation to the Ministry of Transportation, Wendy's, Google's, NASA and my neighbor who supported me during the difficult time. ये लाइसेंस बनवा के आया है, ये लाइसेंस बनवा के आया है मित्रों। पोस्ट देख रहे हो इसका? मत लो स्ट्रेस किसी का भी, मैं आपको बता रहा हूं, मत लो किसी का भी स्ट्रेस बेटा, आप ही पछताओगे बाद में। अपने आप पे ध्यान रखो, अपनी प्रोग्रेस को अपने आप से कंपैरिजन करो, दूसरे से कंपैरिजन करोगे हमेशा दुखी रहोगे। वो आगे निकल गया, वो आगे निकल गई, उसने देखो क्या अचीव कर लिया, वो देखो कैसे कर, अजीत छोड़ो, राइट। तो भाई एक प्रॉमिस आपसे और ले रहा हूं कि खुश रह के आप लोग पढ़ेंगे, पॉजिटिविटी के साथ पढ़ेंगे, पास होने के लिए पढ़ेंगे, अपने लिए पढ़ेंगे, अपने माता पिता के लिए पढ़ेंगे, दूसरों की दूसरों की सक्सेस से, दूसरों के आगे बढ़ने से नहीं हम लोग जो है वो जलेंगे। कम ऑन, कम ऑन, बोलिए। देखा लिंक्डइन पे और बेटा रियल लाइफ में कितना बड़ा फर्क है। ये लाइसेंस बनवा के आया और नासा को thank you बोल रहा है। एनीवेज चलिए, तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। अब आपको मैं एक मूल मंत्र दे रहा हूं, मैं चाहता तो इसका भी लिंक्डइन पोस्ट बना सकता था ऐसे एकदम तड़कता भड़कता मोटिवेशन वाला, बट मैं आपको एक बात बताता हूं बच्चों, आपने ये फॉर्मूला फॉलो करना है throughout your preparation, P E R। सब बच्चे एक बार रिपीट करें, मैं स्क्रीन पे ला रहा हूं इसको। हाँ जी, क्या फॉर्मूला है? P E R। सब बच्चे बोलेंगे मेरे साथ, P E R। बोलो बेटा बोलो, P E R। और P E R ये सिर्फ पढ़ाई के लिए नहीं है, आपकी पूरी लाइफ के लिए आपको बता रहा हूं। Plan, execute, review and repeat. Plan, execute, review, repeat. मेरे साथ प्लान, एग्जीक्यूट, रिव्यू, रिपीट। एक बार और बेटा, एक बार और, plan, execute, review, repeat. Sir क्या है सर, ये क्या बवाल है? बेटा कुछ बवाल नहीं है, इससे सिंपल कोई चीज नहीं हो सकती है। डेली प्लानिंग, फिर उसकी एग्जीक्यूशन, फिर उसका रिव्यू। आप लोगों ने स्टैंडर्ड कॉस्टिंग तो पढ़ी होगी, बोलो हाँ के ना? वेरिएंस ढूंढना था, वेरिएंस ढूंढते थे उसमें। ये वही है कि आपका एक बजट है, फिर आपकी एक्चुअल परफॉर्मेंस है, और फिर आप उसका वेरिएंस के रीजंस ढूंढ रहे हैं। अगर इससे भी ज्यादा डम डाउन करूं, याद करो बेटा क्लास ट्वेल्थ, जिन्होंने बिजनेस स्टडीज पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ में, कोई है जिसने बिजनेस स्टडीज पढ़ा था? CBSE book one, last chapter controlling, deviations, reasons for deviation, वही बात कर रहा हूं मैं।
जिंदगी वहीं थी बेटा सारी की सारी। तो याद रखें इस बात को जो मैं बोल रहा हूं कि आपने अच्छे से प्लानिंग करनी है। एक लॉन्ग टर्म प्लान जो मैंने आपको एक ब्रॉड प्लान दे दिया कि साठ दिन आपके पास बचने चाहिए, अपने सिलेबस को बांटो, डिवाइड करो और दो दो सब्जेक्ट को कंप्लीट करो, ये ब्रॉड प्लान हो गया। अब इसको आपने उतारना है भाई साहब एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में। अच्छा जी, मैं आज दिन में ये दो सब्जेक्ट पढ़ूंगा, इन दो सब्जेक्ट की मान लो आप बोल रहे हो कि मैं आ, अपने ऑडिट की तीन वीडियो खत्म करूंगा, डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियो है, चलो जी साढ़े चार घंटे का हो गया। और एफ एम इको की भी मैं पाँच घंटे की वीडियोस खत्म करूंगा। तो आपको लिखा होना चाहिए वो। अति दुखी आत्मा, doubt number one, sir planning में तो आपका भाई चैंपियन है सर, लेकिन एग्जीक्यूशन में ना बहुत दिक्कत होती है, लग जाती है सर एग्जीक्यूशन में सर। और फिर उसके बाद आती है डिमोटिवेशन, फिर हम प्लानिंग करना छोड़ देते हैं। मतलब मानो आपके दो दोस्त हैं, एक है प्लानिंग, एक है एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन ने तुम्हें धोखा दिया और तुम प्लानिंग को छोड़ रहे हो। क्यों छोड़ रहे हो बेटा? प्लानिंग करते रहो। रो मैं आपको मैं बता रहा हूँ, मैं इसकी लिंक्डइन पोस्ट बना सकता था। कल बाई चांस मैं मिष्टी के स्टडी रूम में गया और मैंने एक, मेरे को एक कहीं से एक अच्छी सी डायरी मिली थी, उसमें मेरा नाम लिखा था, तो मिष्टी ने जिद करके ले ली। बचपन में आपने भी किया होगा, पापा को डायरी मिली, पापा पापा मैं लाऊंगा मैं लाऊंगा, तो उसने वो ले ली। And I was shocked. Mishti नौ साल की है, डेली बेसिस पे डेट डाल के अपना पूरा दिन लिखती है कि मैं क्या क्या करूंगी, कितने कितने बजे, डेली बेसिस पे। उसने लिखा भी इतने बजे सोना है, इतने बजे उठना है, इतने बजे स्कूल जाना है, फिर पियानो प्ले करना है, फिर chess. And I was surprised. तो आप लोग क्यों नहीं कर रहे हो, क्यों नहीं कर रहे हो? डेली बेसिस पे आप एक प्लान जरूर बनाओगे, वो अगर एग्जीक्यूट नहीं हो रहा उसके रीजन लिखोगे। मान लो आपने प्लान बनाया आज मैं दस घंटे पढ़ूंगा, आप आठ घंटे पढ़ पाए, लिखो ना दो घंटे कहां थे, नेटफ्लिक्स पे कौन सी वेब सीरीज देख रहे थे, लिखो। ज्यादा डिटेल मत लिखना, कहीं पापा ने खोल के देख लिया तो गड़बड़ हो जाएगी किसी दिन। लेकिन अपने आप के लिए तो लिखो, अपनी तो बेइज्जती लिखो ढंग से। तुम अपनी बेइज्जती नहीं लिखोगे तो बेटा अपने आप को कोसोगे नहीं तो आगे कैसे बढ़ोगे। और सेल्फ केयर वालों सुन लो, ये सेल्फ केयर नहीं है बिंज वॉच करना किसी वेब सीरीज को। Hello, please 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 बच्चों, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि भाई आप क्या करें, आप जो हैं लिखें डेली बेसिस पे। अच्छा, प्रांजल ने क्वेश्चन पूछा है, प्रांजल, मैं प्रांजल का क्वेश्चन ले लेता हूँ। सर दस घंटे वीडियो देखना मेरी कैपेसिटी से बाहर है, उसके बाद खुद से भी पढ़ना होता है। कोई बात नहीं, आप तीन तीन घंटे वीडियो देखो, दो घंटे खुद पढ़ो, तीन घंटे से लेकर वीडियो देखी, दो घंटे सेल्फ स्टडी किया। और स्पेसिफिकली आपको मैं ऑडिट में बता दूं, अपने लिए तो मैं बता, परमेश भाई अभी ये सेकंड ग्रुप के लिए है, मैं आपको बता दूं ध्यान से, ऑडिट में बेटा अगर आप देखोगे मेरी क्लास अगर डेढ़ घंटे की है, उस डेढ़ घंटे मैंने चार पेज पढ़ाए हैं आपको। मैं अल्ट मैं कोई ज़्यादा प्रेशर डालता ही नहीं बच्चे के ऊपर, उसके फ्यूज ही उड़ जाए।
तो उन चार पेजों को रिवाइज करने के लिए प्रांजल आपको चाहिए दस मिनट, पंद्रह मिनट, मैक्सिमम बीस मिनट। आप लोगों ने शायद एक्सपीरियंस भी किया होगा जिन्होंने क्लासेस देखनी शुरू कर दी है, ज़्यादा ज़्यादा आधा घंटा, कम ऑन, है ना। तो प्लीज़ बच्चों, प्लीज़ इस बात को याद रखें, पी ई आर फॉलो करोगे कि नहीं करोगे, पी ई आर फॉलो करोगे कि नहीं करोगे, कम ऑन, करना है, किसी भी हाल में करना है। Plan execute review repeat, plan execute review repeat. ये नहीं हो रहा तो मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, बहुत बड़ी गड़बड़ में हैं आप लोग, बहुत बड़ी गड़बड़ में। ओके ओके, देखो ये भी हमारे भाई साहब एक बोल रहे हैं कि सर कितनी दफ़ा डायरी में लिखा है टारगेट कंप्लीट नहीं होता तो कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है विद इंक्रीज रिग्रेट। यही तो दिक्कत है, फिर आप लिखना छोड़ देते हो, दिक्कत है एग्जीक्यूशन की, आप छोड़ रहे हो प्लानिंग को। ऐसे कैसे काम चलेगा बेटा? प्लानिंग करते रहो, एटलीस्ट आपके पास आपका रिकॉर्ड तो होगा। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, सिंपल सी बात, बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को, इसी को नेक्स्ट पॉइंट से कनेक्ट कर रहा हूँ। सर हम कब पढ़ें सर, सुबह पढ़ें या रात को पढ़ें सर? ओ भाई मुझे क्या पता तुम्हें क्या पसंद है। आप मेरी बात सुनो, मुझे कुछ लेने देना नहीं तुम सुबह पढ़ो कि शाम को पढ़ो, आप जो भी कर रहे हो ना, मेरी बात सुनो बच्चों, पता है कंपनीज कैसे काम करती हैं। मैं आपको बड़ी से बड़ी कंपनी की एक सिंपल सी बात बता रहा हूँ। वो एक स्ट्रैटेजी बनाती है, ध्यान से देखना बच्चों, वो एक स्ट्रैटेजी बनाती है, उसे एग्जीक्यूट करती है, उसमें कुछ गड़बड़ होती है तो फिर वो उसे ट्वीक करती है, थोड़ा सा चेंज करती है, फिर आगे बढ़ती है। कम ऑन, ऐसे होता है कि नहीं होता, आप मुझे बता दो। सारी बड़ी कंपनीज ऐसे ही काम करती हैं, आप ऐसे काम क्यों नहीं कर रहे हो? आप एक स्ट्रैटेजी बनाओ, मान लो आप अर्ली मॉर्निंग उठ के पढ़ना पसंद करते हो, आप अर्ली मॉर्निंग, मैं रोज अपने साथ ये करता हूं, फॉर your kind information, तुम्हारा भाई रोज ना साढ़े चार से पौने पांच बजे के बीच में उठ जाता है डेली बेसिस पे, डेली। लोगों का दिन शुरू नहीं होता, मैं भाई साहब सवा पाँच से साढ़े पाँच के बीच में अपने ऑफिस आके बैठा होता हूँ, सवा पाँच से साढ़े पाँच, सुबह की बात कर रहा हूँ, शाम की नहीं, राइट। साढ़े नौ दस बजे तक तो मेरा आधा काम कंप्लीट हो चुका था सुबह साढ़े नौ दस बजे तक। अब देखो सर हम भी कल से सुबह उठेंगे, यही दिक्कत है। मुझे देख के मोटिवेट मत हो, अपना बेस्ट टाइम ढूंढो। आप अपने आप को बहुत अच्छी तरह जानते हो बेटा। अगर आप रात को पढ़ते हो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दिन में पढ़ो, आप पीपल के पेड़ से उल्टे लटक के पढ़ो, मेरी बला से पढ़ो। मुझे चाहिए कि आप एक रूटीन बनाएं और उसको फॉलो करें, और उस रूटीन में ऑब्जर्व करके, ध्यान से उस उस रूटीन को ऑब्जर्व करके चेंजेस करते रहें धीरे धीरे। आपको पता नहीं होगा, अपने मम्मी पापा से पूछिएगा, बचपन में जब टीवी आते थे ना, टीवी पे चैनल नहीं आता तो उसे फाइन ट्यून करना पड़ता था, और उससे भी पीछे जाओ तो छत के ऊपर एक एंटीना लगा होता था, घर में दो लोग जरूर चाहिए थे बेटा सही टीवी देखने के लिए, एक ऊपर एंटीना घुमाता था, एक नीचे से पूछता था, आ, एक नीचे से आ गया आ गया आ गया आ गया। तो फाइन ट्यून करना अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखिए, आप लोग आप लोग अपने रूटीन, पहले एक रूटीन सेट करोगे जो बेस्ट पॉसिबल रूटीन आपको लगता हो। फॉर एग्जांपल मैं अपना रूटीन बताता हूं, इधर देखिएगा, एवरीवन प्लीज फॉलो।
जरा देखिएगा मैं रूटीन कैसे बता रहा हूँ। भाई मैं साढ़े चार से पौने पाँच के बीच में हंड्रेड परसेंट उठ जाता हूँ मंडे टू फ्राइडे में, राइट, सुबह। अच्छा, उसके बाद मैं अपने ऑफिस में सवा पाँच से साढ़े पाँच के बीच में पहुंचता हूं, एक बढ़िया सी कॉफ़ी बनाता हूं और लगभग डेली बेसिस पे साढ़े पाँच बजे पढ़ने बैठ जाता हूं। साढ़े पाँच से साढ़े आठ बजे तक, साढ़े पाँच से साढ़े आठ बजे तक मैं स्टडी करता हूं। साढ़े आठ बजे मेरी सीए फाइनल ऑडिट की क्लास होती है। साढ़े नौ बजे मैं फ्री होता हूं। अब पता है क्या हो रहा था, ये साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे वाला टाइम मैं वेस्ट कर रहा था, दो घंटे वेस्ट कर रहा था मैं। मैंने इसे ट्वीक किया, मैंने इस टाइम पे वर्कआउट करना शुरू कर दिया, बुक रीड करनी शुरू कर दी, अपनी एक छोटी सी लाइब्रेरी बना ली, वहाँ बैठ के पढ़ता हूँ आराम से एक डेढ़ घंटा, थोड़ा बहुत वर्कआउट कर लेता हूँ, घर में यहीं पे योगा कर लेता हूँ, या साइकिलिंग, मेरे पास वो ट्रेनर है उसके ऊपर साइकिलिंग कर लेता हूँ। मैंने उसे ट्वीक किया। पहले क्या हो रहा था, वेस्ट हो रहा था। ऐसे ही आपको देखना है कि आपका कौन सा टाइम है जो वेस्ट हो रहा है और कैसे आप उसको जो है यूटिलाइज कर सकते हो। कम ऑन, कम ऑन। और प्लीज किसी चक्कर मत पड़िए कि सुबह उठने वाले कामयाब हैं कि रात को लेट पढ़ने वाले कामयाब हैं। कामयाब वो है जो अपने आप को जानता है, अपनी वीकनेसेस को मिनिमाइज करता है, अपनी स्ट्रेंथ्स को मैक्सिमाइज करता है। कम ऑन, कम ऑन। और आपकी वीकनेस अच्छी तरह कौन जानता होगा बेटा? आपकी वीकनेस अच्छी तरह सचिन तेंदुलकर जानता होगा। नहीं नहीं, कोहली, कोहली भाई, कोहली, कोहली जानता होगा भाई, कोहली। और दुष्टो तुम जानते हो अपनी वीकनेस खुद से और तुम ही सुधार सकते हो। Is that clear? बोलिए, बोलिए। तो ये बात भी आपने ध्यान रखनी है कि आपने अपना खुद का टाइम टेबल बनाना है, दूसरों को कॉपी नहीं करना है, राइट। सर आपने तो बोला group-2 के बारे में बताओगे, भाई यही है ब्रॉड गाइडलाइन। अब ऑडिट कैसे पढ़ना है मैंने क्लासेस में भर भर के बता रखा है, एफएमई को कैसे पढ़ना है नितिन सर ने भर भर के बता रखा होगा, और एसएम की क्लास तो मैं तुम्हें देख रहा हूँ, अगर तुमने स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट की क्लास देख ली, तुम एक आध क्लास में तो छत फाड़ के बाहर निकल जाओगे। ऐसे ऐसे हमने क्लासेस ले रखे हैं उसके अंदर। एक क्लास में तो हम इतना लास्ट में इतना ही बढ़िया माहौल बन गया था, आई थिंक चैप्टर सेवन की वो क्लास थी भाई, कंट्रोल ही नहीं हो रहा था किसी से भी, एकदम मन कर रहा था बस जूम से बाहर आ जाए, एक दूसरे को एकदम गले वले लगा लें बिल्कुल। ओके, तो प्लीज़ बच्चों अब फ़ायदा उठाइए, सही टाइम पे आपको ये ओरिएंटेशन मिल रहा है, सही टाइम पे आपको ये गाइडेंस मिल रही है, राइट। अब मैं आपके क्वेश्चंस लेना शुरू करता हूँ। ओके, आपके जो भी सवाल हों आप खुल के मुझसे बात कीजिए और देखिए इसी दायरे में रहिएगा। अभी ये नहीं पूछना ऑडिट के चैप्टर सेवन में सर वो सैम्पलिंग का ना वो, वो भी वो डाउट सेशन आपके अलग से होंगे बेटा, don't worry. Is that clear? Is that clear? Come on. सबसे पहले इस सेशन का फीडबैक मैं जानना चाहूंगा आपसे। क्या आज आप थोड़ा सा बैठ के अपना रूटीन बनाएंगे? क्या आप थोड़ा सा फोकस करेंगे? क्या पढ़ना शुरू करेंगे बहुत अच्छे से group-2 के लिए, हाँ या ना? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बोथ ग्रुप्स वालों से भी बात कर लेंगे, जिन्होंने बना लिया है वो प्लीज़ आगे पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें, एक परसेंट भी टेंशन की ज़रूरत नहीं है। अपना रूटीन, अपना टाइम टेबल ऑप्टिमाइज करते रहो, ट्वीक करते रहो, सीखते रहो कहाँ गड़बड़ हो रही है और उसको गड़बड़ को ठीक करके जीतते रहो।
आ जाओ जी। अब अब आ, आपके डाउट्स में लेना शुरू करता हूँ। प्रांजल, मैं आपको कॉल करवाता हूँ एक बार किसी से, मैं आपके डाउट्स अब लेने की शुरू करता हूँ। कौन जो है वो बात करना चाहता है? सबसे पहले साहिल खुराना जी के पास चलते हैं। हाँ जी खुराना जी बताएं प्लीज़।
Hello sir.
हाँ जी साहिल बताओ भाई।
सर मैं ये पूछ रहा था कि मतलब बेसिकली बोथ ग्रुप्स के लिए सवाल था कि अभी ग्रुप वन दिया है तो अगर वो रिजल्ट नेगेटिव आता है तो फिर उसकी क्या स्ट्रेटजी रखूं?
बहुत ही बढ़िया। अभी मैंने क्या बोला बेटा खुराना साहब, अभी मैंने आपको बताया ये थॉट आपके माइंड में इस समय आना ही नहीं चाहिए। सब बच्चे मेरी बात को ध्यान से सुने कि सर अभी पेपर दिए हैं, अगर रिजल्ट नेगेटिव आया तो क्या करूंगा। अभी से क्यों सोच रहे हो
तो सर? तैयारी तो फिर अभी से करनी पड़ेगी।
दोस्त, मेरे भाई, मेरे लाल, मेरे प्यारे? अभी तैयारी करने के लिए आपके पास चार सब्जेक्ट हैं, खत्म हो गए चारों ग्रुप टू के।
नहीं।
फिर ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है साहिल भाई, ये आधे से ज़्यादा सीए स्टूडेंट, और मैं आपको बताऊं, लोग बाग बोलते हैं सीए की पढ़ाई टफ है इसलिए फेल हो रहे हैं, सीए में बहुत सिलेबस वास्ट है, है वो सारी चीज़ें, लेकिन एक चीज़ ये भी है कि हम अच्छे से प्लान नहीं कर पाते, और अच्छे से प्लान नहीं कर पाते कि एक सिंपल एग्जांपल है कि आप पेपर दे के आए हो, उसके रिजल्ट के बारे में सोच रहे हो, जो हाथ में आपके पास जो है चार पेपर बचे हैं, भाई उसको प्लीज़ पढ़ो ना, प्लीज़। जब तक रिजल्ट आए, आपको मैं टारगेट दे रहा हूँ, रिजल्ट आने से पहले पहले अपने ग्रुप टू की क्लासेस खत्म कर दो। आप बताओ पॉजिटिव आ गया तो भाई साहब मैंने बताया ये कैप लगाना, वो पीपनी लगाना, पुर्र करके बजाना एक बार, और भाई साहब फिर से पढ़ने बैठ जाना। नेगेटिव आ गया, भगवान ना करे नेगेटिव हो, लेकिन अगर हो गया तो तब देखेंगे एक ग्रुप देना है कि बोथ ग्रुप देना है, कैसे करना है, क्या ग्रुप देना है,
ठीक है सर।
है ना साहिल, घबराना नहीं। और सब बच्चों के लिए मैसेज है, please don't worry at all, अपने रिजल्ट को लेके बिल्कुल भी ना घबराएं, जो भी होगा बढ़िया होगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी आप लोगों को ज़रूरत नहीं है। ओके चलो जी, नेक्स्ट कैंडिडेट के पास चलते हैं हम लोग बात करने के लिए। यशी त्रिपाठी जी, आपको मैंने जो है वो अनम्यूट कर दिया है, प्लीज़ बताएं। हाँ जी बोलो, हाँ जी बोलो, बोलो यशी बोलो बेटा।
हेलो। हाँ तो एक क्वेश्चन पूछना था कि जैसे अ, हमने एडवांस अकाउंट्स तो अभी पढ़ा नहीं है, तो क्या हम ऑडिट शुरू कर सकते हैं उससे पहले?
हाँ जी,
मतलब ऐसे कुछ उन दोनों में तो ऐसे लिंकेज, मतलब लिंकेज तो होगा पर उतना ज्यादा तो नहीं होगा ना कि पढ़ा नहीं तो ऑडिट ना पढ़ा।
न, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई ऐसा बड़ा लिंकेज नहीं है कि आपको समझना है। और वैसे भी जब मैं मैंने जो ऑडिट पढ़ाया है बिल्कुल स्क्रैच से शुरू किया है, इवन अकाउंट्स की इलेवन ट्वेल्थ की थोड़ी बहुत जो डिस्कशन है, कुछ जर्नल एंट्रीज की, वो मैंने कर रखी है, राइट। तो आपको कोई भी इंपैक्ट नहीं आएगा यशी, ठीक है।
ठीक है।
और कोशिश करो कि तुमसे यशी स्पेशली बोल रहा हूँ, यू आर कैपेबल, जल्दी जल्दी पढ़ो, क्वालिटी पढ़ो, सिलेबस जल्दी से ख़त्म करो और खूब अच्छे मार्क्स लेके आना, ठीक है। मतलब मैं आपको पर्सनली थोड़ा बहुत जो इंटरेक्शन हुई है उस बेसिस बोल रहा हूँ बेटा। डन,
सर एक और चीज पूछनी है, जैसे ई I S का आपका और अ, नितिन सर का जो कोर्स है वो अ, जैसे वो आखिरी के टाइम पे पढ़ना चाहिए या मतलब अभी कि मतलब पहले अकाउंट्स ऑडिट करना चाहिए या पहले ईआईएस की छोटा सब्जेक्ट है एक बार टेंशन उसकी हटा लो कि उसको आराम से बाद में थ्योरी करते रहो आराम से।
बोलो जी। हम्म। हम्म, देखो बेटा बात ऐसी है कि एसएम तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि लास्ट में पढ़ लेना हो जाएगा। ईआईएस थोड़ा सा डरावना है। एसएम आप अगर यशी, अगर एक एवरेज कैलिबर वाला व्यक्ति सात दिन दे दे स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट को, seven days, I am asking only seven days, right, वो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट बहुत अच्छे से कवर कर सकता है, चाहे वो फर्स्ट टाइम पढ़ रहा हो। ओके, तो बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है एसएम को लेके। ईआईएस थोड़ा सा डेंजर जोन में है। ईआईएस के लिए मैं ये रिकमेंड करता हूँ, जब आपके दो सब्जेक्ट, जिस तरीके से मैंने भी आपको दो सब्जेक्ट बताया, अगर आप वो कंप्लीट कर लेती हो बेटा, तो आप ईआईएस डेली डेढ़ दो घंटा, डेढ़ दो घंटा पढ़ना, एक घंटा डेढ़ घंटा पढ़ना शुरू कर सकती हो, ताकि एक, एक फ्लो बन जाए। और फिर जिस दिन आपको लगे कि अब मेरे पास टाइम है, उस दिन अच्छा एवरेज निकाल के ईआईएस के चैप्टर्स निपटाना हम लोग फिर शुरू करेंगे। एसएम की चिंता मत करो यशी, एसएम अगर आप आखिरी के सात आठ दिन भी बैठ जाओगे बेटा, कंप्लीट कर लोगी। और मैं सच बोल रहा हूँ, मैं मजाक नहीं कर रहा, शायद मुझे कोई ट्रोल करे इसके लिए, भाई कर लेना, लेकिन एसएम ऐसा ही है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि पहले हम लोग फेस टू फेस में एसएम का फास्ट ट्रैक बैच लिया करते थे, ढाई ढाई दिन में पूरा एसएम कंप्लीट मैं करा दिया करता था। तो चलो ढाई दिन और ऊपर से लगा लो, बच्चा पढ़ लेता खुद से जाके, तो पाँच दिन में तब हो जाता था। सात चैप्टर थे, वो आठ हो गए, तो चलो मैं आपको सात आठ दिन बोल रहा हूँ, ठीक है। एक परसेंट भी घबराने की जरूरत नहीं है बेटा इनके लिए। Done,
Okay sir, thank you.
Okay ji, all the best. Okay, Parmesh के पास चलते। परमेश ने बहुत बार पूछा, परमेश भाई बोथ ग्रुप का प्लान चाहिए होगा आपको, हैं? अनम्यूट करो।
यस सर।
तो भाई बोथ ग्रुप का, बोथ ग्रुप के लिए मैं अलग से एक सेशन करता हूँ और मैं बातचीत करता हूँ बिल्कुल सबसे बोथ ग्रुप वालों से। इस बार जब कर, सेशन करेंगे तो बोथ ग्रुप के नाम से ही करेंगे ताकि सबको गाइड कर पाएँ, ठीक है?
ठीक ठीक ठीक
ठीक है परमेश, क्लासेस सही चल रही हैं?
बढ़िया सर ऑडिट का मेरा चल रहा है सेकंड ग्रुप में भी ऑडिट ही कर रहा हूँ। फ़र्स्ट ग्रुप में मेरा हो गया टैक्स अकाउंट लॉ ये सब हो गया है।
ओके, बहुत बढ़िया। फीडबैक कैसा है क्लासेस का?
ऑडिट का सर अभी एक सर मेरे को जबरदस्त सर मतलब इतना सोचा नहीं था मेरे को जो सीनियर्स मतलब कि ऑडिट को ध्यान से रखना बहुत ज्यादा रखना पड़ेगा पर लॉजिक के साथ में क्लास में इतनी बार रिवाइज हो जाता है अभी मैं यही क्वेश्चन बैंक ही पढ़ रहा था अभी दो जून से टेस्ट है अपने Mock Test उसी की तैयारी कर रहा था।
मज़ा आ रहा है ऑडिट में? हम्म, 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 राइट राइट। तो भाई
सब या सब रिवाइज हो रहा है सर सब भूलने वाली की बात नहीं हो रही है।
राइट, बहुत बढ़िया परमेश, खूब अच्छे से पढ़ाई करो भाई। और सब बच्चे सुन लो जिन्होंने क्लासेस रिकॉर्डेड, जो रिकॉर्डेड क्लासेस देख रहे हैं, Mock Test तुमने नहीं दिया ना, आप समझ लेना कि ना मैं तो बच्चों के साथ ना एक रिश्ता बनाता हूँ, हमारा रिश्ता खत्म है बेटा, Mock Test नहीं दिया तो मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लूंगा और ना ही बात करने वाला हूँ। Mock Test दिया करो यार, जब आप शुरू से क्लास ले रहे हो तो फायदा तो यही है ना। बाकी बच्चे आप देखा करो कैसे तड़प रहे होते हैं, टीचर Mock Test नहीं ले रहा, ले रहा है तो चेक नहीं कर रहा है। यहाँ हमने पूरा एक, पूरा एक डेडिकेटेड टीम बना रखी है सिर्फ Mock Test के लिए। तो आपने Mock Test सबने देने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा देने हैं, राइट, जितने दे पाओ देने हैं, खासकर जो बच्चे शुरू से जुड़े हुए हैं। जो लेट आ रहे हैं भाई उनको जो Mock Test अब बचे होंगे वो तब देंगे, लेकिन आप लोग शुरू में आए तो आपको सारे Mock Test देने चाहिए। क्लैरिटी है इस बात पे? कम ऑन, चलिए हाँ जी हाँ जी प्रमेश।
सर एक ये पूछनी थी कि चैप्टर जैसे जीरो वन टू थ्री तो चलो वापस बन जा रहा है, चैप्टर फोर बहुत टेक्निकल है, वो ऐसे समझ में आ रहा है लेकिन जब लिखने जा रहा हूँ तो वो बहुत मुश्किल से हो रहा है।
हम्म।
खैर उतना मैं बोलता हूँ कि ज़्यादा टाइम भी नहीं किया मैंने, एक दो बार ही पढ़ा, एक दो बार रिवाइज किया, पर फिर भी सर।
हम्म। हम्म। कोई बात नहीं, मैं आपको उसका तरीका बताता हूँ दोस्त। चैप्टर नंबर फोर बच्चों ऑडिट का, ऑल्दो ये बातें करनी नहीं थी बट कर देता हूँ। चैप्टर फोर को दो पार्ट में डिवाइड कर लो, ईजी एंड टफ, दो पार्ट में डिवाइड कर लो। जो इजी वाला पोर्शन है वो हमेशा आपका जल्दी से हो जाएगा। फॉर एग्जांपल इंटरनल कंट्रोल की inherent limitation, for example components of internal control, for example audit risk का बेसिक डिस्कशन जो आता है।
हाँ।
फिर कुछ टॉपिक्स हैं जो एडवांस्ड है, जैसे कि टेस्ट ऑफ कंट्रोल बहुत ज़्यादा एडवांस दे दिया आपके हिसाब से, राइट।
हाँ बहुत।
वो चीज़ें आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम दे रही होगी, उनको एक साथ इकट्ठा कर लो और उसको लास्ट में रिवाइज करा करो। पहले ईजी ईजी वाला निकाल लो, आप देखोगे साठ सत्तर परसेंट चैप्टर ईजी ईजी वाला रिवाइज हो जाएगा। फिर लास्ट में जो बचेगा आप उसको पकड़ लोगे, अच्छा ठीक है ये टफ पोर्शन बचा है ना, इसको मैं डेडिकेटेड एक दो घंटे तीन घंटे देके अच्छे से रिवाइज कर लूंगा, ठीक है। तो डिवाइड करके पढ़ लो उसको दोस्त, डन। चलो जी, great great, okay Pramesh, all the best. Guneet Jain, Guneet please unmute करो भाई।
Good evening sir.
Very good evening, बताओ जी।
Sir yes sir, मैंने जैसे कि अपनी स्टडी स्टार्ट कर दी फोर्टीन मई से, तो सर मैंने अपने दिन को ना चार स्लॉट्स में जैसे डिवाइड किया हुआ है, तीन तीन घंटे के।
हम्म हम्म हम्म
तो मैं सर उसको फॉलो कर रहा हूँ रिलीजियसली पूरा, जैसे कि मेरी और पर सर ऐसे नहीं कि मेरा जो स्केड्यूल है ना बिल्कुल जैम पैक्ड है, जैसे कि बिल्कुल ही जैसे कि कट टू कट शेड्यूल चलता है।
हम्म
जैसे कि अब अगर मैं ये क्लास अटेंड कर रहा हूँ तो जैसे कि मैंने एडवांस अकाउंट्स की क्लास देख ली थी इस टाइम पे, फिर ये सेशन अटेंड करने के लिए फिर मेरे को वाली क्लास मिस करनी पड़ रही है।
हम्म हम्म हम्म
राइट, तो सर ऐसे उसको मतलब जैसे कि अब कहते हैं कि बुक्स वगैरह भी रीड करनी चाहिए अगर आप प्रिपरेशन के साथ साथ कि आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम होती है, तो सर वो मेरे को समझ नहीं आ रहा कि मैं ऐसे टाइम कैसे मैनेज करूँ उसके लिए।
हम्म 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 ओके, देखो सबसे पहली बात मैं गुनीत के थ्रू एक एग्जांपल देता हूँ। देखो गुनीत ने अपना अपना टाइम टेबल बना रखा है। मैं कभी भी नहीं बोलूँगा गुनीत आप मेरा टाइम टेबल फॉलो करो या किसी का टाइम टेबल फॉलो करो। अगर आपको लग रहा है इससे आउटपुट आ रहा है, रियली इससे आउटपुट आ रहा है, दोस्त please follow your own time table, number one.
यस।
Number two, books पढ़ने का प्रेशर और पर्सनालिटी डेवलपमेंट का प्रेशर, ग्रूमिंग का प्रेशर, अगर मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप बुक्स भी किसी लालच में पढ़ रहे हो तो आप बुक से कभी कुछ सीख नहीं पाओगे। बुक आपके लिए एक लेजर एक्टिविटी होनी चाहिए कि अब मैं अपने आप को एनरिच करूंगा, बैठ के मैं थोड़ा सा इंजॉय करूंगा, मैं इंटेलेक्चुअली ग्रो करूंगा। और उसके लिए आपको कोई प्रेशर तो है नहीं। आप मान लो अगर एक बुक पढ़ रहे हो साइकोलॉजी ऑफ मनी, तो उसका कोई टेस्ट तो होना नहीं है दोस्त। कैजुअल रीडिंग करो, कैजुअल रीडिंग। जब आपके पास टाइम निकला, थोड़ा सा ब्रेक लिया, पाँच मिनट किया, सोशल मीडिया स्क्रॉल करने की जगह बुक को पढ़ लिया, राइट। और ऐसा मत करो कि नहीं मुझे बुक अभी ख़त्म करनी है तब ख़त्म करनी है। आराम में आप अगर इस समय मैं कभी आपको अपनी टेबल की फोटो दिखाऊंगा जिसमें मैं बुक्स पढ़ता हूँ, जो मैंने अभी शुरू किया है, पंद्रह बुक्स पढ़ी हुई है एक साथ।
एक बुक का एक चैप्टर खत्म किया, दूसरा बोरिंग लग रहा है, दूसरी वाली उठा ली। ऐसा नहीं उसको छोड़ दूंगा, उसको कंप्लीट करूंगा, लेकिन इनका कोई टेस्ट थोड़ा होना है। कैजुअली पढ़ता रहता हूँ, कुछ अच्छा लगा हाईलाइट कर लेता हूँ, कुछ और अच्छा लगा उसको लिख लेता हूँ, दैट्स इट. तो इसके लिए आप ऐसा टाइम निकाल सकते हो जब आप पढ़ाई से ब्रेक लो, तब आप उसको यूटिलाइज करो, उस टाइम पे जो है आप इसको यूटिलाइज करो तो सबसे ज़्यादा फायदा रहेगा। आई होप मेरा इंटरनेट सही चल रहा है। हाँ जी, तो आप इसको कब यूटिलाइज करो, जब आप ब्रेक ले रहे हो ना, ब्रेक ले रहे हो जब पढ़ाई से, तब आप उसको यूटिलाइज करो दोस्त, ठीक है।
यस सर, जैसे आपने कहा कि लेजर एक्टिविटी में करूँ, तो सर लेजर एक्टिविटी में जैसे ऑलरेडी मेरे को थोड़ा वर्किंग आउट वगैरह का शौक है, तो मैं जिम वगैरह ज्वाइन किया हुआ है उसके बाद।
हाँ
तो सर बुक्स को मतलब वैसे करूँ मैं कि डेडिकेटली उसके लिए कोई हाफ एन आवर वन आवर ऐसे ना निकालूँ, बस फाइव फाइव मिनट्स के ऐसे स्लॉट्स में पढ़ता रहूँ थोड़ी बहुत।
म- म- हाँ, यस, ब्रेक में उठा लो, ब्रेक में उठा लो और देखना, मेरा ऐसा मानना है, मेरे साथ भी ऐसा होता है, अगर कोई बुक बहुत ही अच्छी होगी ना, किसी बुक का कंटेंट, वो आपको छोड़ने ही नहीं देगी। वो आप पाँच मिनट के बैठोगे, बीस मिनट पढ़ाएगी आपको, वो आधा घंटा पढ़ाएगी आपको।
यस साइकोलॉजी ऑफ मनी के अंदर हुआ था ऐसा।
ऐसा होता है कि नहीं होता है?
तो वो चैप्टर कनेक्ट होते हैं जब यस सर यस सर।
हाँ हाँ, तो दोस्त उसकी चिंता मत करो, take it as a refreshing activity. उससे आप कुछ ऐसा मत सोचो कि टेस्ट होना है या कोई आपको उस पर टेस्ट करेगा, नहीं, आप उसको रिफ्रेशिंग एक्टिविटी की तरह लो, ज्ञान बढ़ता जाएगा अपने आप, ठीक है।
यस और सर एक और बात पूछनी थी मैंने, जैसे कि अभी मैं एडवांस अकाउंट्स एंड एफएम कर रहा हूँ, जैसे आपने सीओ टॉक्स में रिकमेंड किया था कि ये दो, तो सर जैसे आप कह रहे हो कि ऑडिट के अंदर मॉक टेस्ट बहुत, जैसे प्रैक्टिकल के अंदर थोड़ा थोड़ा सा जैसे मॉक टेस्ट के अंदर चल जाता हूँ कि मेनली प्रैक्टिस मैनुअल में जो हमारी क्वेश्चन बुकलेट में से क्वेश्चन होते हैं, पर सर ऑडिट में जैसे थ्योरी सब्जेक्ट है और थ्योरी मेरी वैसे भी थोड़ी वीक साइड पे है, तो सर उसके मतलब मॉक टेस्ट में कैसे दे पाऊंगा, मतलब उसके अंदर इवेल्युएट नहीं होंगे क्योंकि मैं let start करूंगा एडवांस।
हाँ जी। हम्म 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 कोई बात नहीं गुनीत भाई, ऐसा तो नहीं होगा कि सारे मॉक टेस्ट ही आप लेट दोगे, हमने तो एंड तक के मॉक टेस्ट बना दिए हैं, तो जो भी मॉक टेस्ट आप टाइम पे सबमिट करोगे डेफिनेटली वो चेक होके मिलेगा।
यस
तो आप ऐसा मत सोचो कि मॉक टेस्ट इवेल्युएट ही नहीं होंगे। हाँ, आप थोड़ा लेट पढ़ना शुरू करोगे तो जो, जो देना शुरू करोगे वो वहाँ से इवेल्युएट होना शुरू हो जाएगा, जो आप टाइम पे देना शुरू करोगे। और एक बात आप लोगों को और बता दूं, हाँ जी, हाँ जी गुनीत बोलो।
तो सर यस सर यस, तो सर वो सिलेबस जैसे कि जो स्टार्टिंग वाले चैप्टर है उसके तो पहले हो जाएंगे मॉक टेस्ट, तो सर वो दोबारा कवर होंगे मतलब सिलेबस में?
बिल्कुल होंगे, बिल्कुल होंगे दोस्त, टें-, टेंशन मत लो तुम मॉक टेस्ट की। कोई भी बच्चा मॉक टेस्ट की टेंशन ना ले। बस इसका मतलब ये नहीं है कि अच्छा मैं मॉक टेस्ट दूंगा ही नहीं, अगर आप पढ़ रहे हो तो दो, बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है।
Yes sir.
और एक बात और, वृंदा मैम ने भी चैट में लिख के बताया कि हम लोग राइटिंग प्रैक्टिस सेशंस भी जल्दी शुरू करने वाले हैं आपके साथ, तो उसमें भी अगर आप लोग ऑडिट पढ़ रहे हैं या आपको लगता है कि नहीं आ, हम टाइम डिसाइड कर लेंगे उसका, आपको लगता है कि चलो यार मैं आधा पौना घंटा सर के साथ बैठना के पढ़ना चाहता हूँ या मैं सीखना चाहता हूँ राइटिंग कैसे करनी है, तो वो अटेंड कर सकते हैं डेफिनेटली, ठीक है जी।
Yes thank you sir.
I think काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर दी हैं गुनीत। सबको मैं ये बोलना चाहूँगा बेटा देखो मेहनत कर लो अच्छे से, और इस तरह के सेशंस भी, ये जो सेशंस हुए हैं ये हम आपके साथ लेते रहेंगे एंड तक। <coughs> आयुष कह रहे हैं ऑडिट की बुक नहीं आई। आयुष भाई एक बार मुझे टेलीग्राम करो, मैं इसको सॉल्व करता हूँ।
इस तरह के सेशंस भी हम आपके साथ लेते रहेंगे लगातार, राइट, आपके पेपर तक आपने साथ में बने रहना है, ओके। और इन सेशंस का फ़ायदा तभी है जब आप लोग आएंगे। मुझे पता है कि सीए की प्रिपरेशन ना कोई स्प्रिंट नहीं है कि भागे और हो गई, ये एक मैराथन है और इस मैराथन में हम आपके साथ साथ दौड़ेंगे। आपको आपकी पानी की बॉटल लेके दौड़ना हमारा काम है, जहाँ थकोगे वहीं बेटा पानी पिलाएंगे तो मैं चलो आगे, राइट। तो आप बस साथ में बने रहें, आप अपना रूटीन बना के पढ़ते रहें, उसे ऑप्टिमाइज करते रहें। हो सकता है किसी दिन आप डीमोटिवेटेड फील करें, इट्स टोटली ओके। अगले दिन उठ के फिर से लड़ो, राइट, अगले दिन उठ के फिर से लड़ो। वो डीमोटिवेशन बह नहीं जाना है, या बस पड़े हुए हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, आप तो हो गए डीमोटिवेट, ऐसा नहीं करना है। डन, कम ऑन, लीजिए। तो ये था आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ आपने एंजॉय किया। जिनसे बात नहीं हो पाई बिल्कुल ना घबराएं, आपसे हम दोबारा आएंगे बात करने के लिए और आपके जितनी प्रॉब्लम्स होंगे अब हम इंडिविजुअल स्पेसिफिक क्वेश्चंस लेना शुरू करेंगे वहाँ पे और वो सारी प्रॉब्लम्स बैठ के हम लोग सॉल्व करेंगे। खूब पढ़ो और अगर आपको क्लासेस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ अपने दोस्तों को रिकमेंड करो। आप हमारे जो हैं वो आ, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो, क्योंकि हम भाई किसी और को तो हायर कर नहीं पाते हैं और ना ही मुझे सही लगता है, राइट। तो मुझे लगता है कि अगर आप लोग करेंगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि आप लोग एक्चुअली में एक्सपीरियंस कर रहे हो। अगर आपको नहीं अच्छी लगी तो आप रिकमेंड मत करिएगा। अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हैं, सर्विसेज जो हम दे रहे हैं अच्छी लग रही हैं, प्लीज़ रिकमेंड करिएगा अपने दोस्तों को, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ओके। चलिए, with this note guys, thank you, thank you very much, stay connected, stay, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें, क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। Bye bye, take care, God bless you all. मेहनत करेंगे, रूटीन बनाएंगे, पास होंगे, खूब आगे बढ़ेंगे जिंदगी में, ठीक है। चलो बाय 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 बाय।